Never miss a prediction videos. Channel subscribe करके बेल आइकॉन प्रेस करें and stay updated for latest videos.
जय महाराष्ट्र। मैं वेदांगी नयन कर्णिक Rajmantra इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। इस शो में हम राजनीतिक घटनाक्रम की भविष्यवाणी करते हैं और इस हफ्ते महाराष्ट्र के राजकारण पे तो चर्चा करने ही वाले हैं और साथ ही साथ कमोडिटी और शेयर मार्केट कैसा होगा ये भी हम जरूर जान के लेने वाले हैं Pt Raj Kumar Sharma ji के साथ। पंडित जी, आपका इस शो में बहुत बहुत स्वागत है। शो की शुरुआत करते हैं फिलहाल के सबसे बड़े सवाल के साथ। पंडित जी, आ, Saurabh Ganguli जो है bjp ज्वाइन करने पे फिलहाल चर्चा जो है उनके बारे में सुनाई दे रही है, तो क्या ये सच हो सकता है? और अगर ये सच हुआ तो कैसा रहेगा उनका भविष्य राजनीति में? बताइए पंडित जी।
जी जी, बहुत ही सुंदर सवाल है, क्योंकि बहुत दिनों से चर्चा चल रही थी दादा के बारे में कि वो क्या एक्टिव राजनीति, एक्टिव Politics में भाग लेंगे। मगर सबसे पहले मैं आपसे फिर अनुरोध करूंगा कि आपने देखा होगा कि मैंने मास्क कभी उतारा है, मास्क जरूर पहनिए, हाथ जरूर सैनिटाइज करिए, कोरोना जो है अभी तक गया नहीं है। ये संदेश मैं सबसे पहले आपको देना चाहता हूं। अब बात करता हूं Saurabh Ganguli की।
जी।
Saurabh Ganguli को लोग प्यार से दादा कहते हैं। हमारे भारतीय cricket के कप्तान रह चुके हैं और इस वक्त cricket बोर्ड के प्रेसिडेंट हैं और पिछले दिनों बीमार रहे, कोरोना हो गया उनको। मगर यहां पर हम उनकी कुंडली का अध्ययन करते हैं कि राजनीति में उनका छक्का चलेगा कि नहीं चलेगा, कितने डिपेंडेंट रहेंगे, क्योंकि काफी दिनों से चर्चा चल रही है। बहुत साल पहले 2008 में जब दादा को cricket टीम से भी बाहर कर दिया था तो तभी हमने ये प्रेडिक्शन की थी कि वो वापस cricket में कैप्टन बनकर आएंगे, वो सत्य हुआ था। आज के दिन फिर हमने आज दा, दादा की कुंडली का अध्ययन करके आपके सामने रखा है। 8 जुलाई 1972 कलकत्ता में जन्म हुआ, आठ बज के अठतीस मिनट शाम सुबह के, और वृषभ, वृषभ राशि है। वृषभ राशि के साथ साथ में रोहिणी नक्षत्र है और कृष्ण पक्ष की द्वादशी है, 12 नंबर। और शुरू से ही मंगल उनका इतना पावरफुल है, प्रबल है कि शुरू से ही उन्होंने cricket में जैसे ही पांव रखा तो अपनी हाजिरी इस तरह से दी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनको मान सम्मान और भारत का नेतृत्व करने के लिए उनको चुना गया, जिसके लिए आप सबने उनकी बहुत सी पारियां देखी जिसमें उन्होंने बहुत सी हारती हुई पारियों को जिताया है।
जी।
अब बात करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की पारी अगर वो खेलते हैं या राजनीति की पारी खेलते हैं तो उसमें आगे उनका भविष्य क्या हो सकता है।
जी।
8 जुलाई 1972 शनिवार को उनका जन्म हुआ, आज ही के दिन। और कुंडली में जो प्रबल ग्रहों की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली मंगल, सूर्य, शनि, शुक्र उनके बहुत ही प्रबल है। और हाल ही में 18/10/2018 को 2018 को शनि की महादशा दादा की कुंडली में लग गई और 2018 से लेकर ये महादशा है 17/10/2038 तक रहेगी।
जी जी।
और यहां तक हम बात करें 2037 तक रहेगी। यहां तक हम दादा की कुंडली का बात करें तो शनि उनका प्रबल है। शनि उनका भाग्य स्थान में चंद्रमा के साथ में राजयोग और शुक्र के साथ में महाप्रारब्ध और महापराक्रमी योग बनाते हुए उनके 10वें घर में बैठा हुआ है और इस वक्त गोचर में शनि जो है वो उनके छठे घर में बैठा हुआ है। अब 7 तारीख को ये ऐसा कहा जा रहा है कि 7 तारीख को दादा जो है वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं और हो सकता है बहुत से मीडिया के माध्यम से, खबरों के माध्यम से जो न्यूज आई है उसके ऊपर मैं आपको बोलता हूं कि बहुत सी मीडिया का और बहुत से पेपरों के लिखा आ रहा है कि हो सकता है कि Saurabh Ganguli जो है भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री का चेहरा हो।
क्या बात है, तो ये बहुत बड़ा खुलासा आपने यहाँ पे किया है और अगर ये सच होने वाला है तो मतलब ये एक बहुत ही बड़े धमाकेदार न्यूज आगे जाके बन सकती है।
यस,
इसके बारे में हमें पहले ही सचेत करने के लिए, बताने के लिए बहुत शुक्रिया पंडित जी।
आगे देखिए 18/10/2018 से डेफिनेटली एक बात तय है कि शनि जो है मासिस के साथ में जुड़ा हुआ ग्रह है और इस वक्त वो अपनी राशि मकर राशि में बैठा हुआ है। एक बात पक्की है कि वो 7 तारीख को राजनीति ज्वाइन करेंगे।
क्या बात है, बहुत
सात तार, यही 7 तारीख को, इसलिए आज 5 है, कल 6 है, सॉरी कल 6 है, आज आज 6 है और कल 7 है, यानी शनिवार को 6 तारीख और संडे को 7 तारीख को वो भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के सामने ज्वाइन करते हुए दिखाई देते हैं। एक उनके जीवन में एक जो बदलाव आ, आते दिखाई दे रहा है उसमें डेफिनेटली Saurabh Ganguli जो है भारतीय जनता पार्टी का कमल अपने हाथ में थाम सकते हैं।
क्या बात है, बिल्कुल
अब आपने सवाल किया कि कितने सफल होंगे।
यहां तक सफलता की बात है, अगर वो खड़े होते हैं किसी भी तरह किसी भी इलेक्शन के इलेक्शन लड़ते हैं तो डेफिनेटली Saurabh Ganguli जो हैं वो जीत कर आते हुए दिखाई देते हैं। मगर भारतीय जनता पार्टी के पास अब इस वक्त अगर हम देखें तो तृणमूल कांग्रेस के सामने सिर्फ तीन सीटें वहां पर बंगाल में उनके पास तीन एमएलए हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी डेफिनेटली दादा की उपस्थिति में एक बहुत बड़ी पकड़ और बहुत बड़ी बढ़त राजनीति में पा सकती है। तीन से पचास हो सकते हैं, पचास नहीं तो अस्सी हो सकते हैं, मगर डेफिनेटली दादा उनके लिए बिल्कुल चौके और छक्के का काम कर सकते हैं। इसलिए नंबर वन प्रेडिक्शन तो भारतीय जनता पार्टी का हाथ थाम रहे हैं। कुंडली में राजनीति का सफर उनका शुरू हो रहा है और ये सफर डेफिनेटली आगे जाकर मुख्यमंत्री बनने की भी पोजीशन रखता है।
क्या बात।
अगर इस इलेक्शन में नहीं तो अगले इलेक्शन में। इस इलेक्शन में तृणमूल कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की टक्कर हो सकती है, मगर mamta banerjee की कुंडली का अध्ययन जब हम करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के कर्णधार माननीय नरेंद्र मोदी और अमित शाह की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो कहीं ना कहीं इनको बहुत अच्छी बढ़त bjp को मिलती हुई दिखाई देती है। मगर तृणमूल कांग्रेस की अध्यक्षा सुश्री मायावती जी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो वो कहीं ना कहीं बहुत बड़े मतों से नहीं तो भी वो बंगाल अपने हाथ से जाने नहीं देंगी। पॉसिबली mamta banerjee और तृणमूल कांग्रेस वापस वहां पे तीसरी बार अपनी जीत का डंका बजा सकते हैं और जीत सकते हैं, मगर दादा की उपस्थिति से mamta banerjee को 10 से 15 सीटों का और नुकसान होता हुआ दिखाई देता है। यह कुंडली का विश्लेषण है। जब हम कंपैटिबिलिटी चार्ट बनाते हैं, Dada can be a big face of Bharatiya Janata Party in in Bengal, ये बात पक्की है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी। और जैसे आपने कहा कल का यानी रविवार का इंतजार जरूर रहेगा, सात तारीख है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। फ्यूचर की बात हो ही रही है तो वन मंत्री Sanjay Rathod की बात हम करते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं हमारे दर्शकों को बताना चाहती हूं कि पिछले हफ्ते पंडित जी ने एक खुलासा किया था, एक भविष्यवाणी बताई थी Sanjay Rathod के बारे में, जो भी सच हो चुकी है। और इससे पहले कि आज के सवाल की ओर बढ़े, मैं चाहती हूं हमारे दर्शक एक छोटी सी झलक देखें कि एग्जैक्टली क्या बताया था पंडित जी ने।
Sanjay Rathod की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो 30 जून 1971 बुधवार को इनका जन्म हुआ और कन्या राशि, शुक्ल पक्ष की अष्टमी और हस्ता नक्षत्र। Sanjay Rathod एक सेल्फ मेड आदमी है। अब बात करते हैं कि पूजा चौहान ने जो इनके ऊपर आरोप लगाया, क्या उसमें कितना सत्य है। Sanjay Rathod की अगर हम कुंडली का अध्ययन करते हैं तो इस वक्त उनकी शनि की महादशा लगी हुई है। शनि 14 एक दो हज़ार बीस से उनके ऊपर लगा है और चौदह एक दो हज़ार बीस के बाद ही संजय राठौर जो है वो मंत्री बने हैं। शनि उनका प्रबल है, शनि और शुक्र उनका अष्टम भाव में बैठा हुआ है। शुक्र और शनि जो अष्टम भाव में बैठा हुआ समझ लीजिए तो डेफिनेटली एक प्रारब्ध और एक पराक्रमी योग बनाता हुआ दिखाई देता है। वहां से आठवें घर, नौवें घर को, उनके भाग्य स्थान को और दसवें घर को जैसे ही ये कॉम्बिनेशन देखता है तो संजय राठौर की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो चार चार दो हजार इक्कीस तक संजय राठौर की मुसीबतें कम होती हुई दिखाई नहीं देती। संजय राठौर किसी की मृत्यु का कारण बन सकता है, ये कुंडली से कहीं भी प्रतीत नहीं होता। पूजा चौहान की ने आत्महत्या की, ये बहुत ही दुखद बात है, मगर 14-16 मार्च तक संजय राठौर को डेफिनेटली बहुत बड़ी समस्याओं का सामना करना, करना पड़ सकता है। यहां तक कि उनको इस्तीफा देना पड़ सकता है, जो उन्होंने दे दिया है उनका इस्तीफा एक्सेप्ट हो सकता है, द सेकंड भविष्यवाणी। और उसके बाद चार चार दो हजार इक्कीस तक उनको और तक तकलीफ आ सकती है। मगर मैं यहां पे उनसे एक ही अनुरोध करूंगा, एक कष्ट निवारण पूजा आप जरूर करवा लीजिए, कहीं ना कहीं ये षड्यंत्र भी आपके खिलाफ हो सकता है। संजय राठौर चौदह तक समस्याओं से घिरे हुए रहेंगे और 16 मार्च के बाद उनको कहीं ना कहीं इसमें राहत भी मिल सकती है, and he can remain as a forest minister of Maharashtra.
तो पंडित जी, जब हम बात करते हैं संजय राठौड़ की, तो उन्होंने इस्तीफा देने के बाद पांच दिन के बाद उनके इस्तीफा को मंजूर किया गया है। तो अभी उनका जो राजनीतिक करियर है क्या वो खत्म होने वाला है या फिर आगे जाके उनका पॉलिटिकल करियर जो है वो फिर एक बार रिवाइव हो सकता है? क्या आप कहना चाहोगे इसके ऊपर?
जी देखिए, संजय राठौर जो है उनका चेहरा मोहरा देखो तो एक राजा का जैसा दिखता है, और अगर हम उनकी कुंडली का वापस अध्ययन करके आपके दर्शकों के समक्ष रखते हैं, पहले सबसे तो मैं उन दर्शकों को बहुत बहुत उनका अभिनंदन करता हूं कि लाखों की तादाद पर आपने हमारी ये भविष्यवाणी जो है वायरल की और लोगों ने देखी और लोगों ने सराहा। मगर भाग्य जायते सर्वदा न पुरुषम न कौशलम, भाग्य से जीवन में बड़ा कोई नहीं है। नौ ग्रह बारह राशियां, नियति को कोई नहीं टाल सकता। ये मैं पिछले 25 साल में चैनलों के ऊपर कहते आया हूं, नियति को कोई नहीं टाल सकता। भगवान राम को 14 वर्ष का वनवास काटना पड़ा, आपने देखा होगा। और भगवान होने के बावजूद भी जो जो पुरुष के शरीर में आ जाता है उसके ऊपर नौ ग्रह बारह राशियां और 27 नक्षत्रों का प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है। आज अगर हम संजय राठौर की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो इस्तीफा मंजूर हो गया, मगर इस्तीफा अभी तक गवर्नर साहब के पास नहीं पहुंचा है, इसलिए अभी भी उनकी जो मुसीबतें हैं वो टल सकती हैं। उनको लगातार समक्ष आकर, लोगों के बीच आकर पत्रकार परिषद करके अपनी सफाई पेश करनी चाहिए। और अगर कोई अपराध किया ही नहीं है Sanjay Rathod, आप आपको बिल्कुल भी दुबक कर बैठना नहीं चाहिए और आगे आकर बोलना चाहिए। मगर फिर भी मैं यहां तक, यहां पर एक बार फिर ये भविष्यवाणी करता हूं कि 4/4/2021 तक अगर ये इंक्वायरी, इस अगर ये पुलिस की जो इंक्वायरी चालू है अगर वो पूरी हो जाती है तो 4/4 के बाद फिर Sanjay Rathod जो है वो मुख्यमंत्री, सॉरी, वो वन, वन मंत्री बनकर वापस आपके सामने आ सकते हैं।
जी।
उनकी कुंडली में आगे आने वाले दिनों में बहुत बड़ा भविष्य है। यहां तक कि वो यहां के और केंद्र में भी मंत्री बन, बनने के योग उनके बनते हैं। अभी तो उनकी आयु भी बहुत कम है, आगे आने वाले दिनों में प्रबलता दिखती है। इसी छोटे-छोटे लफड़ों में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। आप फोकस करिए और अपने जीवन को आगे बढ़ाइए।
बिल्कुल।
यह जो हुआ है इसमें सत्य क्या है वो सामने आ जाएगा सबके, और वो सत्य 4/4/2021 के बाद डेफिनेटली सामने आ जाएगा और उसके आने के बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जैसे आपने धनंजय मुंडे के बारे में हमने भविष्यवाणी की थी, वो भी दूध का दूध पानी का पानी यहां पर सामने आ गया।
हम्म, हम्म।
आ, अब क्योंकि ग्रहों की स्थिति से बचना बहुत मुश्किल है। ये भविष्यवाणी जो पिछली बार हमने की थी वो सत्य हुई कि आपको इस्तीफा मंजूर तक हो सकता है, समस्याएं और बढ़ सकती हैं। इस वक्त मैं आपको एक ही अनुरोध करता हूं, शुक्र आपके छठे घर में बैठा हुआ है, छठे, छठा घर जो होता है वो हेल्थ हाउस होता है, सेहत का घर होता है। इसलिए आप अपनी सेहत का, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज का पूरा ध्यान रखें, क्योंकि अगर सेहत ही अच्छी नहीं है तो आप अपने आगे जीवन में क्या कर सकते हो। सेहत को लेकर मैं आपको एक बार चेतावनी देता हूं, डॉक्टर का परामर्श लें, अगर दवाई खाते हैं तो दवाई खाएं। ये कहीं ना कहीं सेहत के ऊपर भी प्रहार करता है। 4/4 के बाद में समस्याएं कम होनी शुरू हो जाएंगी एंड इन द 40 डेज, 4/4 के बाद 40 दिन आप पकड़ लीजिए तो पॉसिबल है कि आप पुनः वन मंत्री बन सकते हैं। और अगर इस वक्त उनकी कुंडली का अध्ययन करें, इस वक्त डेफिनेटली मैंने जैसे बोला था कि 16 मार्च तक समस्याएं जो हैं और बढ़ सकती हैं।
जी।
आज 5 तारीख है, 11 दिन आपको और समाधान और भगवान का नाम लेते रहना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको इस मंच के माध्यम से सुझाव देता हूं कि शांतता बनाए रखें, मगर लोगों के बीच जाकर अपनी समस्याओं को और अपनी और ये जो प्रॉब्लम है उसको जाहिर करें। अगर अपराध हुआ ही नहीं है तो ये अपराधी क्यों बना हुआ हूं मैं।
जी, बहुत शुक्रिया पंडित जी, और जैसे आपने इस विषय के ऊपर रोशनी डाली है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन फिलहाल वक्त हो गया है Rajmantra में एक छोटे से ब्रेक का। आप कहीं ना जाना, देखते रहिए जय महाराष्ट्र।
नमस्कार, मैं वेदांगी नयन कर्णिक फिर एक बार आपका Rajmantra इस विशेष कार्यक्रम में स्वागत करती हूँ। पंडित जी से हम बात कर रहे हैं। पंडित जी, फिलहाल पूरे वर्ल्ड पे Mangal और Rahu का जो प्रभाव है वो फिलहाल बहुत ज्यादा हो रहा है, तो इसका जो परिणाम है वो क्या पड़ सकता है मौसम पर और राजनीति पर भी, जब हमारे देश की बात हो?
देखिए, Mangal और Rahu का अंगारक योग चल रहा है, इसलिए इसका सबसे बड़ा प्रभाव पड़ेगा मौसम के ऊपर। आप देखेंगे कि जगह-जगह बहुत से देशों में गर्मी का जो प्रभाव है बढ़ेगा और बहुत सी जगहों पे आगजनी जरूर होगी, यानी कि जंगलों में आग लग सकती है, बिल्डिंगों में आग लग सकती है। Mangal और Rahu का अंगारक योग है, प्रकोप है, प्रभाव की जगह प्रकोप बोलूंगा तो मैं सही रहेगा। और राजनीति में भी इसका जो है उल्टा असर पड़ सकता है। आपने देखा भारतीय जनता पार्टी को पंजाब में और दिल्ली में किस तरह हार का सामना करना पड़ा, इसलिए उसका प्रभाव कहीं ना कहीं बंगाल में भी पड़ता हुआ दिखाई देता है। मौसम की बात करें तो मुंबई जैसे शहर में यहाँ पे 34 डिग्री से पारा ऊपर नहीं जाता। हो सकता है मुंबई जैसे शहर में भी यहाँ पे समुद्र देवता विराजमान है, यहाँ पर भी 38 टू 40 डिग्री का टेम्परेचर आपको देखने को मिले। डेफिनेटली इस साल गर्मी जो है सर्दी से कहीं ज्यादा पड़ती हुई दिखाई देती है। गर्मी के प्रकोप से हमको बहुत जरूरी है कि सावधानियां आयुर्वेदिक के हिसाब से लेनी पड़ेगी। एक तो गर्मी और एक राजनीति, दोनों पे इसका अच्छा प्रभाव नहीं है। जी
जी, बहुत शुक्रिया पंडित जी। जब बात करते हैं 8 मार्च की तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के नाम से इसे सेलिब्रेट किया जाता है, जाना जाता है। लेकिन भारतीय महिलाओं की अगर हम बात करें तो उन पर आए दिन अत्याचार होते हुए हमें दिखाई देते हैं और इस साल भी हाथरस का केस हो या फिर कुछ ही दिन पहले जलगांव के जो विमेन हॉस्टल पे जो शर्मनाक हादसा हुआ था, तो उस बारे में अगर हम बात करें तो एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से हम जरूर जानना चाहेंगे कि औरतों पर होने वाले ये जो अत्याचार के मामले हैं क्या इस साल में कम होते हुए नजर आ रहे हैं और कैसा रहेगा ये साल महिलाओं के लिए, ये जरूर जानना चाहेंगे।
देखिए, बहुत ही बहुत ही अच्छा सवाल किया और इस मंच के ऊपर इस तरह के का, का सवाल आप लेके आई, मैं आपका अभिनंदन और अभिवादन करता हूं कि महिलाएं जो हैं ये पूरे विश्व के ऊपर इस वक्त छाई हुई हैं।
जी।
कमला हैरिस को ले लें और हमारे देश में भी अगर आप देख लो, चाहे वो मायावती है, चाहे वो mamata banerjee है, और भारतीय जनता पार्टी में भी महिलाओं का प्रादुर्भाव, और यह जिस तरह के कांड हो रहे हैं उसके लिए माननीय नरेंद्र मोदी और अमित शाह गृह मंत्रियों को एक कड़े कदम उठाने पड़ेंगे। यहां पर महाराष्ट्र में जो दो किस्से हुए हैं उसके लिए भी मैं माननीय मुख्यमंत्री श्री उद्धव जी ठाकरे को रिक्वेस्ट करूंगा कि कोई ना कोई ऐसा कानून लेकर आए कि कोई भी व्यक्ति महिलाओं को हाथ लगाने से पहले कांप जाए। और यहां तक तो रक्षक ही भक्षक बनते हुए दिखाई देते हैं।
जी।
इतनी भयानक घटनाओं का पूरा पूरा आप ब्यौरा लीजिए और उसके ऊपर जबरदस्त और कड़ी कार्रवाई किए करें। इवन देशमुख साहब से जो गृह मंत्री हैं उनसे भी, अनिल जी से भी मेरा मेरा हाथ जोड़कर अभी ये है। और स्त्री के बारे में आगे आने वाले एक साल के अंदर आप देखेंगे कि भिन्न भिन्न कंट्रीज में स्त्रियों का उदय काल होगा।
जी।
और स्त्रियों के बारे में तो भारत में ये लिखा हुआ है कि नार्यस्तु यत्र पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। यहाँ स्त्रियों की इज्जत होती है, यहाँ स्त्रियों की पूजा होती है, वहां देवता वास करते हैं। आप ये क्यों नहीं समझ रहे, हमारे धर्म में लक्ष्मी, सरस्वती, हर तुलजा भवानी सब स्त्रियां ही है और मां के पेट से हम जन्म लेते हैं। किसी तरह का इस तरह का जो कांड है वो बंद होना चाहिए। मगर ग्रहों की परिस्थिति ये कहती है कि ये Mangal Rahu का प्रकोप जो है इसमें कुछ ऐसी वातावरण हो सकते हैं और इसके प्रकोप के हिसाब से कहीं ना कहीं आतंकवादी हमला भी हो सकता है। मगर स्त्रियों के लिए आज I will personally wish all of you a very happy Women's Day on on the eighth of March. Wish you all the best for every success. आप हमारे देश में महारानी झांसी बाई रही हैं, आप हमारे देश में ऊदाबाई पासी रही हैं, आप हमारे देश की हर हर प्रणाली में आगे बढ़कर आपने काम किया है, इसलिए मैं आप सबको प्रणाम करता हूं। जी
जी, बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी, आपने जो बताया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और होप करते हैं बेस्ट के लिए। और बढ़ते हैं आज के आखिरी सवाल की ओर। और, और जैसे हम हर, हर वक्त बात करते हैं शेयर मार्केट और कमोडिटी मार्केट जो है उसकी परिस्थिति क्या रहेगी ये जरूर बताइए।
देखिए, मैं टू दी पॉइंट पे आता हूं, समय कम होने की वजह से। 51,000 बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 51,200 के ऊपर जाता हुआ दिखाई नहीं देता। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी एक मंदी दिखाई देती है जो पिछले तीन दिनों से आपने देखी। डॉ जोन पकड़ लो, नैस्डैक पकड़ लो, डैक्स पकड़ लो, फैट्सी पकड़ लो, सब नीचे की तरफ आते हुए दिखाई देते हैं। और हमारा जो सूचकांक है डेफिनेटली इसमें एफ आई आईज का, डी आई आईज का काफी धन निवेश हो रहा है, तभी ये पचास हजार के ऊपर टिका हुआ है, 51,200 तक मैक्सिमम। मगर I am bearish in the market. ये बाजार जो है 47,500 तक भी जा सकता है, यानी बिकवाली, अच्छी बिकवाली देखने को अगले हफ्ते मिल सकती है। एनएसई की बात करें तो 15,250 ऊपर का आंकड़ा और नीचे का आंकड़ा थोड़ा अचंभित करने वाला है, 14,500 का है।
और अब आप बात करते हैं कमोडिटी की, अगर आप देखें तो सोने में एक बहुत बड़ी गिरावट आई। 52,000 से सोना 44,700 के ऊपर चल रहा है। ये पॉसिबल है कि अगले 15 से 20 दिनों में या एक महीने में 52,800 का आंकड़ा पर 10 ग्राम देख सकता है।
बिल्कुल जी।
और चांदी में भी चौहत्तर हजार, सेवेंटी फोर थाउजेंड से ले घिसड़ती हुई चांदी पैंसठ हजार तक आ चुकी है। दस हजार रुपए पर केजी चांदी में गिरावट आई है। ये गिरावट जारी रह सकती है, 63,500 तक ये गिरावट आ सकती है, मगर चांदी सोने से जल्दी बाउंस बैक करेगी। डेफिनेटली अगले 15 दिन में चांदी वापस बाउंस बैक करते हुए 70,000 का आंकड़ा जो है वो छू सकती है। इस मगर यहां पर एक हिदायत है आप लोगों को कि हमारी भविष्यवाणियां सच हुई, लोगों ने पैसा कमाया, लोगों ने हमको आ, हमारा अभिनंदन भी किया, मगर यहां पर हम बाहर Rajmantra Pandit Raj Kumar Sharma जय महाराष्ट्र, हम लोग आपके प्रॉफिट और नुकसान के बिल्कुल हकदार नहीं है। आप स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखकर काम करें। किसी भी तरह अगर आपका लॉस होता है तो उसके भी हम जवाबदार नहीं है, प्रॉफिट होता है तो हम आपको सैल्यूट करते हैं, आपको wish wish you all the best कहते हैं।
जी, बहुत शुक्रिया पंडित जी। और जैसे हम हमेशा कहते हैं, आप सिर्फ भविष्यवाणियां ही नहीं करते बल्कि हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन भी करते हैं, और उसके लिए फिर एक बार आपका तहे दिल से धन्यवाद। और इसी के साथ साथ आपसे विदा लेने का समय आ गया है। आप देखते रहिए जय महाराष्ट्र न्यूज।
Never miss a prediction videos. Channel subscribe करके बेल आइकॉन प्रेस करें and stay updated for latest videos.